तो अब आपका हमारी यूट्यूब चैनल के एक और नया टेक्नूज जाले वीडियो में तो दोस्तों लेकर आगया हूं आप लोगों के लिए गर्मागरम टेक्नूज और दोस्तों सुबह को विडियो नहीं है उसके लिए स्वारी कहना चाहूंगे दोस्तों क्योंकि सुबह है तो अगर आप रेडमी नोट 9 प्रों यूज करते हो तो जून 2020 का सेकुरिटी पैच लेवल अपडेट आप चेक कर सकते हो अपने रेडमी नोट 9 प्रों में आगया पड़ते सेमसम की तरप और सेमसम गैलक्सी एस एट और एस एट प्लस इन दोनों स्मार्टफोन के से रिलेटेड एक और नई लिक निकल कर आ रही है और आइस उनिवस ने कहा है कि स्यमसम को लेक्सी नोट 9 अगस्त को लॉंच होने वाला है तो दोस्तों 5 अगस्त को आपको सम्सम को लेक्सी देखने को मिलेगा आपको शामी की तरप से शामी का यह मीट टीबी स्टिक जल्दी देखने को मिल जाएगा आगे मरते दूस्तों आइक्यू की तरफ और आइक्यू जड़वन एक्स स्मार्टफून से रिलेटेड एक नया पोश्टर कंपनी ने शेयर करते हुए आइक्यू जड़वन एक्स स्मार्टफून की जो स्पेसिफिकेशन है उसको कंफर्म कर दिया जो कि मैं आपको डिस्पेय में दिखा रहा हूं और आइक्यू जड़वन एक्स स्मार्टफून में आपको 120 हच का रिप्रेश्ट देखने को मिलेगा सेनब्रगन 765 जी पर रन कर स्मार्टफून कर दिया है तो 9 जुलाइब को आपको चाइना में देखने को मिल जाएगा इंडिया में लॉंच से रिलेटर अभी कोई लीक्स इसकी नहीं आई है आगे वरते हुआवे की तरह दोस्तों हुआब अपना स्मार्टवाच्वाच्वाच्वाच्वाच्वाच और इसाथ यह इस्मार्टवाच्वाच्वाच्वाच्वार्लष्प पंसक्रा करता है और मुझह द्रलक देंगा हुए को आपकोहाही की तरफ से एक निया metropolitan वेप्साइट पर देखने को मिल जायगा आगे बड़ते हैं, Redmi की तरफ और Redmi ने अपना Redmi Book 13, Redmi Book 14 और Redmi Book 16 इन तिनों को launch किया था, जिसमें AMD Ryzen Processor दिया गया था, और इन तिनों को बहुत पहले launch किया था, बट अब Redmi, अपना Redmi Book 16 को फिर से launch कर रही है, 8 Juli को चाइना में, बट दोस्तों इसमें आपको AMD का Processor देखने को न करने वाला है, बाकि इंडिया में इसके launch से रिलेटर, अभी कोई details या फिलीक्स नहीं आई है, और इसी साथ, Redmi K40 स्मार्टफोन के launch देखने को मिलेंगे, और इसी साथ, Redmi K40 स्मार्टफोन जो है, उसमें आपको Snapdragon 7 सीरीज का कोई process देखने को मिलेगा, और रेडमी के 40 स्मार स्मार्टफोन में आपको Snapdragon 866, प्लस वाले जो processor है, वो देखने को मिल सकता है, बाकि आपको क्या लगता है, आप हमें comment section में बता सकते हो, और इसके launch rate से एकदम confirmation, अभी कोई नहीं आई है, कि कभी से launch किया जाएगा, बट आपको 2021 के first half में Redmi K40 सीरीज स्मार्फोन देखने को मिल सकता है, आगे बढ़ते है, audio products की तरफ, दिक्कात आती है भाई साब, आप समझा करो, तो दोस्तों, बोल्ड जो की एक company है, और इसने इंडिया में अपना प्रो येरवर्ट को launch कर दिया है, आज ही, और इसकी जो price है, वो company ने 3000 रुपर रखी है, और इसमें आपको Bluetooth version 5. 5.0 का support मिलता है, साथी में single charge पर ये 8 घंटे तक का backup देती है, और आप इसे अगर charging case के साथ use करोगे, तो आपको 24 घंटे तक का backup देखने को मिलेगा, और इसी साथ आपको इसमें low latency का feature का support मिलता है, तो जिस करान जब आप gaming करोगे, तो sound जो है, आपको बहुत ही अच्छी म करने को मिलेगी, और इसका जो design है, वो मैं आपको display पर शोग करा हूँ, तो ऐसा आपको bolt का pro earbud देखने को मिलता है, और flip card पर अभी available है, अगर आपको purchase करना है, तो आप जाके purchase कर सकते हो, और इसी के साथ टूरुक नाम की एक company है, जो कि इंडिया में अपना टूरुक चाल रहा है कि एक cheap and best earbud है, बाकि आपको इसके rated कोई details चाहिए, तो मैं आपको link में description में दे रहा हूँ, आप वहाँ पर जाकर इसके rated detail से वो पढ़ सकते हो, बाकि यह earbud flip card पर available है, अगर आपको order करना है, तो आप जाके order कर सकते हो, आगर बढ़ते हो WhatsApp की तरह पादोस्तो पर उसको update करके यह नया 3 feature check कर सकते हो, और यह 3 जो नय feature है, वो कुछ-कुछ लोगों को यह अभी तक मिले हैं, और कुछ-कुछ लोगों को नहीं मिले हैं, उनको बहुत यह WhatsApp की तरफ से यह 3 नय feature मिल जाएंगे, और दोस्तों अगर आपको WhatsApp web में dark mode enable करना है, तो उसके WhatsApp web में dark mode enable हो जाएगा, तो यह 3 नय feature WhatsApp ने अपने Android और iOS दोनी user के लिए रूट कर दिया गया है, तो अगर आपके WhatsApp में अभी तक अपडेट नहीं आया, तो आप अपने WhatsApp में जाकर अपडेट करके 3 नय feature का मजा उठा सकते हैं, और दोस्तों इंडिया में 59 app को तो बैं कर दिय सकते हो, क्योंकि आप इस एप में अपना जो फोटो उसको पोस्ट कर सकते हो, और साती में आप अपने दोस्तों के साथ चैटिंग भी कर सकते हो, और वीडियो और audio कॉलिंग भी कर सकते हो, और इसी के साथ इस एप में आपको 8 Indian language का support मिलता है, और यह एप अभी आप नाम का एक निया गेम लॉंच किया गया है, जो कि फ्री टू प्ले बैटर लोरेल गेम है, और इसमें आपको फ्यूचर इस्टी गेमिंग एक्स्पिरेंस देखने को मिलता है, तो अगर आपको इस गेम में इंट्रेस्ट है, तो आप इसे पर्चेस करके अपने PlayStation 4 में खेल सकते हो, और दोस्तो अगेन PUBG की तरफ से एक और इंट्रेस्टिंग खमन निकल कर आ रही है, और फिल से दोस्तो एक 15 साल के लड़के ने जो कि पंजाब में रहता है, और उसने PUBG गेम में अपने 2 लाख रुपे इन्वेस्ट कर दिये, और यह जो 2 लाख रुपे थे, य आपके आपको इसके अगर और रिलेटिड और जानकारी चाहिए, तो मैं आपको लिंक में दे रहा हूं, वहां से आप इसकी पूरी आठीकल है, वह पढ़ सकते हो, तो दोस्तों मैं और कुछ दिन पहले ही मैं आइसी मुझे लगता है कि दो दिन या तीन दिन पहले मैं और उसने अपना 16 लाक रुपे इन्वेस्ट कर दिया पबजी गेम में जो कि पबजी प्रुफाल को अपडेट करने लिए उसने इन्वेस्ट किया था तो दोस्तों आज करके जो लड़के हैं वह ऐसा क्यों कर रहे हो तो मुझे समझ में नहीं रहा क्योंकि आर खुद के ब आपकी जिन्दगी वह सबर सके आपकी जिन्दगी वह कुछ अलग हो सके दूसरों से रिलेटेड और गेम है गेम को खेली टाइम पास किजे लेकिन उस गेम को अपने उपर हावी होने मत दीजे उसका एडिक्ट मत बनिए और दोस्तों अपना ख्याल रखिए और ऐसे जो कहता था और अब भी कहता हूं कैसे पबजी जो गिये में उसको टाइम पास के लिए खेल सकते हो लेकिन इसमें अपना जो जिन्दगी है उसको वेश्ट मत किजे दोस्तों और समझ के खेली तोड़ा सोच समझ के अपना जो दिन्दगी है उसको बचा के रखिए और ऐसे ज को मिले का बाकि किस नाम से आने वाले यह डिवाइज इसके रियाटिर अभी कोई कानफरमेशन है नहीं और कोई लीक्स भी नहीं आई यह बट आपको यह डिवाइज बहुत ही जल्द देखने को मिल जाएगा वावे की तरफ से बाकि इसके रियल्मी की तरफ और दोस्तों तो रियल्मी एक्स लाइज कने मारे आरड युलस यूलाई को और सब्सक्राइब देखने को मिलेगा और लिक्विट कूलिंग 3.0 का सब्सक्राइब देखने को मिलेगी और 30 वाट का आपको इसमें फास्टा सपोर्ट भी दिया गया है और बात करें इस्टोरेज वेरेंट की तो कंपनी से 6GB वान ट्वंटी एट जी वें जिसकी प्राइस कंपनी ने 25,000 के अरॉंड रखी है तो दोस्तों इतना सस्ते में कंपनी यूरोप में लॉंच कर रही है बाकि इंडिया में इसे कब लॉंच किया जाएगा इसके डिटर अभी कोई कंफर्मेशन है नहीं बट मुझे तितना लगता है कि रियलमी एक्सटी 5G स्मार्टफोन चुकी है तो मैं आप से शेर जरूर करूंगा अब बात करते हैं दोस्तों आज के आखरी ख़बर की और पोको एंडुप प्रोइस्मार्टफोन की जो रिटेल बॉक्स की लाइब इमेशन हो और उनको मैं आपने गुरू तरह से कहीं तो मैं उनको अपना गुरू मानता हू और उन्हों ने अपने ट्विटर अकाउंट से पोको एंडूप प्रोइसमार्फोन की जो रिटेल बॉक्स की लाइब इमेशे वो शेर कर दिया है जोकी मैं आपको डिश्पाय में शो Regal कर रहा हूं तो एसा आपको पोको एंडू प्रोइसमार्फोन का रिटेल बॉक्स द करके हमें बताना कि वीडियों में कौन सी जो न्यूस थी आपके लिए सबसे इंपोर्टन थी और साथी में चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और साथी में बैल लगन प्रस कर देना ताकि ऐसे टेक्नियू से डिरेटेड वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी जैब वह वीडियो अप्लोड करेंगे दोस्तों तो मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत इस्टी होम रेक्टे सेफ रहे है और साथी में दोस्तों हमारी यूट्यूब चैनल को सपोर्ट किजे जितना हो सके अपने इस भाई को सपोर्ट किजे दोस्तों